इसली पर Big Boss OTT 2 में यूटुबर्स विनार हो गए तो इन टीवी वालों को ये सब बात है पची नहीं इस पार Big Boss 17 में इन्होंने व्यूक के जिरो सेवन राइडर मतलब की YouTube के मेंबर्स को रोष्ट पे रोष्ट किया जा रहा है ये तो लेटिस नीज है बाब लोगों को बोलोगे मुनावर भाई वो भी तो एक यूटूबर है उन्हें तो कोई कुछ नहीं कहता अवे मुनावर भाई को तो आदत है क्यातर है निकी कभी रियल लाइफ में तो कभी रियल एटिश्यों में पिछले वीडियो में मैंने बता था बिग बोस 17 बाबु भाईया के लिए खत्रा कैशे बना हुआ है तब तो तुम्हें कुछ ही किल्प से दिखाए थी तब तो मुझे नहीं पता था कि बाबु भाईया को तो बिग बॉस खुद बिग बॉस रोष्ट कर रहा है आपके सामने तो बिग बॉस भी पानी कम है अनुराग ने जोक मारने की कोशिश करी आप लोगने ताली भी नहीं बचाए बाबु भाईया वे बिग बॉस में आते वक्ष्टों ऐसे हो रहे थे जैसे वे दुनिया जीतने जा रहे हो मतलब बिग बॉस में जाना दर्ति पे कबजा करना है लेकिन बाबो भाईया जी बिग बॉस की दर्ति तो आपको कुछ बोलने भी नहीं दे रही हारे एक लान पे आपको पंच पे-पंच मिलते हैं बाब भाईया राइडर है और इन्हें खुशिता बहुत है जब इन्हें पता चलता है कि बिग बॉस में बाईक लेके जा रहे हैं बिग बॉस में आपको क्या लगा वहाई दोड़ा-दोड़ा के खूंट थबोड़ा में आपको बिदिए और वैसे बाई कि साथ बता रहा है इस आदिक वीडियो देकियो वीडियो में देखो भीक और दूसे दिन इंस्रेंस क्लेम ने के लिए नहीं हर दूसे दिन कार फुड़ा भी लेती है और अगले दिन ही एमाई पे कार उर्वाइक लेबी आते हैं और वेसे बावु भया को लगा था कि बावु भया की जनता ब्रो से ना उनका सपोर्ट करने वाली लेकिन क्या ने यह नहीं पता था क कि 5-5 साल के बच्चे क्या ही सपोर्ट करेंगे भाव भया के बाद अगले यूटीूबर है मनावर भाई जिने बिग बोस में साय्द इसलिए रखा गया है कि बिग बोस वालों को पता था कि मना नवर भाई थीन महीन्य क्या अगर तीन साल के लिए बिग बोस हो तो भी बी का चैनल कभी देखा नहीं लेकिन वीडियो बनाने के लिए देखा तब क्या देखूंग ये तो थोड़ी बहुत कमेडी कर लेते हैं लेकिन जरूरती क्या है जब इनकी जंता बीना बात बीना कुछ बोले बेवज़े ही गला फाड़ फाड़ के हसने लग जाती है कोई है करक सब्सक्राइब करना होगा सब्सक्राइब करना होगा यहां पर इनको डूब्लिकेट पारवती नहीं क्या है सरस्नौई क्या है अच्छा तू बड़ा जानता है